समरी ओफ गोदान अगर इसका पहला पार्ट आपने नहीं देखा है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर ही देख सकते हैं जो कि बहुत ही जरूरी है कहानी को समझने के लिए तो लास्ट हमने छोड़ा था कि कैसे दाता देन की हां काम कर रहे हैं हुरी और उसका परिवार औ अपनी वैट चुनियां को लेकर और बच्चे को लेकर शेहर जा चुका है अब हम आज शुरू करने जा रहे हैं को दान की समरी का पार तू अब यहां पर जो दाता देन का बेटा है माता देन जो कि हमने पहले बताया था कि वह एक लेड़ी के साथ रहता है जिससे धनिया चमारिन क्या के प्रनाउंस किया था तो वह अनाउंस कर देता है कि अब वह उससे कोई रिष्टा नहीं रखेगा और वह उसे अपने घर से निकाल देता है बिचारी बहुत जादा परेशान होती है और बहुत रिक्वेस्ट करती है तो धनिया उसे अपने घर पर ले आती ह अब उनकी और धनिया की बेटी सोना भी बड़ी हो चुकी है 17 साल की हो चुकी है आप जब भी बाहर रहती है गाओ के लोग को जादा ही उसके आसपास घूमते है उसे घूरते हैं वह भी जिनकी शादी भी हो चुकी है इस बात को लेकर हो री परिशान है पूरी सोचता है कि पर अब से ही समय आगया है कि वह सोना की शादी कर दे वो सोना की शादी कारनी के बारे में सूछता है इसके लिए वह एक दुलारी नाम की शॉप कीपड से 100 रूप़ design भी लेता है और सॉ रूपय का लोन ले ले लेता है हाला कि सोना को ये बात अच्छी नहीं लगती कि वो कैसे लोन पर लोन लिये जा रहा उसकी शादी के लिए तो वो अपने होने वाले हस्बिन को स्पाॉस को एक लेटर लिखती है मतरा को जिसका नाम मतरा होता है वो उससे कहती है कि उसे ऐसे दहेज लेकर शादी ना करें तो इवेंच्विली वो मान भी जाते हैं बिना दहेज लेकर शादी करने के लिए पर धनिया उठोनी मना कर देते हैं वो कहते हैं कि उनकी रिस्पेक्ट इसी में है कि वो दहेज की शादी करें और बिना दहेज के न नहोरी को दोनों को घर से बार निकाल देता है अब भोला जाता है नोखे राम किया और वो से वहां जॉब भी मिल जाती है वहां काम करता रहता है पर थोड़े समय बाद भोला के बेटे को ऐसा लगता है उसकी बीबी परिशान हो जाती है काम करते करते वो बोलता है कि अगर होला को और उसको वापश लियांगे तो कम से कम वो उसके सर्विंट की रूप में वरक Zu师 की रूप में काम baixo करवाधिया करेंगे तो वह आकर अपॉलिजायस करता और बोलता है कि नहीडने हैं आप लोग मेरे साथ रहने चलो भोला पर नहोरी कोई बात अच्छी नहीं लगती और भगा देती है कि हम तुम्हारे साथ नहीं जाएंगे इस बार से भोला सूचता है कि अब तो वह कहीं अपनी वाइप का गुलान बनके रह गया है कुछ दिनों बात मंगरू आता है और वह क्योंकि फसल अच्छी होई होती है त उनके पास कुछ नहीं बचा होता अब दहेज के लिए वह पैसे लाएं तो लाए कहां से तो एक दिन नहोरी आती है और दनिया से बोलती है तो नहोरी उन्हें 200 रुपे उधार देती है अब शेहर में गोबर का क्या हाल है तो गोबर जो अच्छा का सा कमाई कर रहा था जब भी वो बाहर कोशिश करता है ना जगे मिलती है और उपर से जगडे फसाद निफता है अब वो भी तंगा चुका है अब वो काम पे जाने की वज़ाए घर में बैट कर कार्ट्स खेलता है चुनिया भी अब शेहर की जिंदगी से परेशान हो चुकी है उसका एक बच्च जिए रही होती है कि एक दिन लाडू को डाइरिया हो जाता है और उसका दूसरा बच्चा आने वाला है उनकी पड़ोसन चुहिया उसे एडवाइस देती है कि अब तुम्हारी दिलिवरी होने ही वाली है जुनिया बोलती है कि ना तो किसी दाइब को जानती है और नहीं उ जुए जुनिया को नौकरी दिलवा देती है घास काटने की खेतों में और सब कुछ जारा होता है वहां गाव में नहोरी सब कुछ दिखावा करती है कि अगर वो दो सो रुपे ना देती ना तो उनकी लड़की कवारी ही रह जाती यह सुनकर धनिया को हमेशा बहुत गुस है कि वह भूल जाए कि उसकी कोई पत्नी है वह तो उसे मरा समझ के अपने परिवार के पास चला जाए हाला कि कुछ दिनों बाद अफवा उड़ती है कि नहोरी ने भोला कि जम कर जूता से पिटाई की है अब एक दिन माता देन जाता है होरी के पास और वह पांच रुपे के लिए लिए क्यूंकि अब वह भूत बीमार रहने लगाता जबसे उसने सीलिया को निकाला था बहुत ही परेशान बहुत ही उदास फोरी कहता है तो नहीं मानता है तो होरी होरी उना जाने कर बताता यह अब जब तैयर के गई तो गीली हो चुकी यूठ मतरा के घर के बार पहुंच के अपने आपको साफ करने की कोशिश करती है अपने कपड़े सुखाती है हाला कि मतरा उसे देख लेता है जब वो दरवाजा कर आती है वो उस पर मुख दो जाता है और उसे अपने तरफ खींचने की कोशिश करता है वो उसे कह देती है कि वो उस कोई खरी कोटी सुनाने लगती है उधर महता को मालती के प्रती अट्रेक्शन हो जाता है वो मालती से प्यार करने लगता है वो ये बात मालती को भी बताता है तो मालती उससे पूछती है कि तुम्हारी क्या है ये सब तो ये फीलिंग्स क्या है तो फिर महता उसे बोलता है कि मालती के प्यार उसके लिए बहुत प्योर है और वो मालती को भी बहुत प्योर मानता है फिर महता उससे कहता है मुझे एक सवाल का जवाब दो अगर तुम्हें पता चल जाए कि कोई तुम्हें चीत कर रहा है कोई तुम्हें दोका दे रहा है तो तुम क्या करोगी मालती तो मैं तो उसे समझाने की कोशिश करूँगी, उसे इंप्रूव करने की कोशिश करूँगी, उसे भैतर इंतान बनाने की कोशिश करूँगी, और अगर फिर भी वो ना माना, तो मैं सुसाइड कर लूँगी, मैं आत्मत त्या कर लूँगी, यह सुनकर मैता कहता है कि अगर विचार और दौनों के बिचार नहीं मिलते हैं मेहता उसे प्रपोस कर देता है वर मालती उन्हें मना कर देती है और मालती ऐसे और दोनों अभी के लिए दोस्तीा रहते उर्माना अजिए और भी धा्डी और मालती से चली जाती है मेहता का दिल तूट PETER कही है। वहीं सपप्र राइ साफ आपने बेटे की शादी एक प्राजव कुमारी से कराना चाहते थे। राइस साफ के बेटे को प्यार हो जाता है ओर जा विदेश विदेश या सब बेटा उन पर केस कर मतरह नहीं होते हैं щоб मृता कि मुलती को बताता है तो कमाता तो बहुत जादा है हजार रुपए महिना पर बचुछ भी नहीं कर पास टीज már 25 अवह टो दो पैसे मैनेज करना हम आज को और महता ऊता हो जाना ही ढ़ता है और मालती कुछ पैसों की बचट भी करके दिखाती है उसे और दौनों साथ में रहे होते हैं एक दिन मालती कहीं जा रही होती है उनकी कार खराब हो जाती है और तब गोबर उस कार को ठीक करने में मदद करता है मालती उसे काम पर रख लेती है 15 रुपे महीना पर और महता साथ दौनों के दौनों साथ में बच्चे के साथ खेला करते अफेक्शन शो किया करते एक दिन महता साथ ने मालती को प्रुस्ताद दिया कि क्यों न हम भी ऐसे ही शादी कर ले तो मालती कहते हैं नहीं कभी नहीं हम लोग दोस्त के रूप में ही बहतर है और वही ठीक है और उसे वादा करता है कि अब वो से छोड़ के कहीं नहीं जाएगा वो हमेशा उसके साथ रहेगा उसका डिवोटी बन कर रहेगा उदर हौरी की हालत दिन बादिन खराब होती जा रही थी अब तो उसे कोई लोन नेने को भी राजी नहीं था उसने दो सो रोपए के लिए अपनी बेटी रूपा की शादी कर दी एक अधेर उम्र के आदमी से गोबर होरी की मदद करना चाता है वो चाते है कि वो उसके लोन और उसके डैप्ट उधार चुकाने में मदद करें पर होरी ऐसा नहीं चाता है वो सब कुछ खोदी कर लेना चाता है वो गोबर को मना कर देता है अब वो एक सड़क निर्माड के कंपपिनी में मरज़ूरी का काम करने लगता है वो दिन रात मेहनत करता है अब धनिया भी सूत काट कर घर का गुजारा करती है एक दिन हीरा वापस आ जाता है और वो माफी मांग लेता है वो एडमिन करता है कि हाँ गाए को उसी नह मारा था पर होरी खुश है होरी उसे माफ कर देता है होरी काफी खुश हो जाता है पर अपको अपना करजा चुकाने के लिए दिन रात मेहनत करता है वो रात को देर से आता पूरे दिन काम में लगा रहता अपना बिलकुल ध्यान ना रखता ऐसे है एक दिन वो बीमार होता करता है वो लख्वा ग्रस्त है हीरा कहता है कि आप समय आगया है कि हम गौधान कर देना चाहिए बिना देरी की यह भी साने निकालती है जो उसने सूत कट कर बचाए होते हैं वो खोरी के हातों से उन्हें दाता देन को दिलवा देती है गौधान के नाम पर हलांकि उसके पस गाय देने के पैसे नहीं होते हैं उसके बचे हुए भी साने वह यही गौदान के रूप में दाता दिन को दिलवा देती है और उसके बाद सिर पर हाथ रख कर जमीन पर गिर जाती है अगर आपको यह समरी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें ज्यादा से रज़ा शे लाइक जरूर कीजिये और फॉल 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 थैंक यू सो मच